तीसरा, घर में भी पती बैठा रहा है और माताजी ये करो, ये ले आओ, ले आओ, करते लेंगे उनको थोड़ा लगेगा, तो समान अधिकार है, दोनों है, तो हमें भी घर में कुछ काम करना चाहे, अपना जो काम है, या फिर भी माताजी को सब्जे ला के दिया, सब्जे का दुर्ग है, समय है, तो घर के सेवा में हाथ बटाना चाहिए, कि नहीं चाहिए माताजी, करना चाहिए ना, नहीं तो उनको का मा केरी कर रहा हूं, ये तो कुछ करनते नहीं, बैठे है, चाय बना के देदो, पानी ला के देदो, तो क्या मैं नहीं ना करूँ, ये थोड़ होंगी, तो उसके लिए अपना कोई काम, चाहिए पिया, कप आपको दोना है, नियूस पेपर पड़ा, ऐसे रख दिया फैला के, फिर माताजी आके सफाई करो, सीकर के रखो, वही सदाई करो, तो थोड़ी काम, जो अपना काम है, जो कर सकते हो, तो अपने हाथ से करेंगे तो घर में शांती हो सकती है, ऐसे है न, माता है क्या समझते हो, ऐसे होना चाहिए, कि नहीं, भाई बताओ, कर सकते हो, कि नहीं, जो नौकरी में सवेरे गए, बिजनेस में गए, खेती में गए, वो नहीं कर सकते हो, जो घर में है, बुजूर्ग होने के बाद, जो कुछ कर सकते हो तो लगता हमारे मदददार है तो स्चांती रहती है जो जीवन में सुख शांती चाहते हो गरवस्त आश्रम है पवित्र है तब यह आये ने तो कलग प्लेश है गुस्ता है आपने कुछ नहीं बोला तो उनके मन में गलत रिचार चलता है है न कुछ कहने गए तो शांती चाहते हो यह दो चीज़ चाहिए तिसरा माता जी के अंदर भी एक यह होता है पती के पास देखना चाहे उसकी कमाई कितनी है सौ रुपया है माताजी कि यूज ये चाहे बच्चों के लिए लाकर देदो तो देखा एक प्रकार का प्रेशन होता है तो पती घर में आता है खाना-क् unsan पर आगा बाकी दोस्त के पार जाके बेटेगा और किदर जाके बेटेगा कि घर में आओ माताजी का सुरू आज ये चाहिए ये लेक्या हो बच्चों को ये देदो ये देदो ये देदो वो देखती नहीं है हमारे पती की कमाई की है आज दुनिया में करप्शन आने का कारब भी यह है कि ये जो पती बच्चे जो पिताए भाई जो नोकरी करते हैं पैसे क्यों करप्शन कर रहे हैं घर में 50 रुपया नहीं 200 रुपया का खर्च है और कमा ही 50 रुपया देट सो रुपया कहां से लेंगे कहीं से तो लाना पड़ेगा ना घर में परिवार वालों को सुक देने के कुछ करना पड़ेगा ना तो करप्शन जो आया गलत रस्ता जो आया इसके कारण आया दो हो गया तो इस पर देखना चाहिए जूरूरी है पती को भी देखना चाहिए उनकी कमाई कितनी है अपने को घर के माता गरस्ती समझना चाहिए इतने में चलाना है बच्चों को भी माने बच्चों को भी समझाना चाहिए, अपने को भी साधार अरता से चलाना चाहिए, ये भी चाहिए.